दोस्तों ये है क्रूजर ब्लेड सिक्सटीन जी बी सैंडिस्क का Pen drive. और इस Pen drive की मदद से हमारा जो printer है Sharp A R six zero three one N V, इस printer में हम एक डॉक्यूमेंट स्कैन करें और वो Pen drive में pdf के रूप में सेव करेंगे। तो किस तरह से करेंगे, तो ये पेज है टेस्ट pdf करके एक पेज लिया, इस पर लिखा है। अब पेज printer में डाल देते हैं और printer को कर देते हैं बंद, स्कैनिंग जो डोर है वो कर देते हैं बंद। अब लगा देते हैं ये Pen drive इस printer को। जब तक मैं Pen drive printer को लगाता हूँ, आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अब ये Pen drive मेरा लगाना हो चुका है। अब यहाँ पे इस पैनल पे आते हैं और printer स्लीप मोड में है, इसे ऑन कर देते हैं। ऑन होने के बाद में आपको सिंपली इस तरह का पैनल दिखाई देगा। अब आपको स्कैन बटन प्रेस करना है। स्कैन बटन करने के बाद में इस तरह का मैसेज दिखाई देगा। बाद में एक नंबर की बटन प्रेस करनी है। उसके बाद में ये देखिए स्कैन ऑप्शन स्टार्ट हो गया। अब यहाँ पे आपको साइज़ जो है वो सेट करना है। यहाँ पे मैं दो साइज़ आपको बताऊंगा स्कैन करके और दो साइज़ का भी डिफरेंस बताऊंगा क्या इफेक्ट आता है। तो देखिए यहाँ पे हम ए फोर पहले स्कैन करते हैं। अब ए फोर स्कैन करने के बाद में ये जो, अ, पेज है मैंने सेट किया, बाद में ये एंटर बटन दबाएंगे, साइज सिलेक्ट किया, बाद में एंटर बटन प्रेस करना है। जैसे मैं एंटर बटन प्रेस करूंगा, आपको दो बार एंटर बटन प्रेस करनी है बड़ी वाली, तो ये देखिए डाटा जो लाइट है वो ब्लिंक होना स्टार्ट हो गया। मतलब यहाँ पे आपकी जो कॉपी है वो स्कैन हो गई और इसकी pdf जो है इस Pen drive में बन गई है। आप ध्यान दें, इसकी pdf इस Pen drive में बन गई है। अब ये बनने के बाद मैं लैपटॉप पे दिखाऊंगा आपको कि Pen drive में एक pdf आई है या नहीं आई है, ए फोर साइज में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा ए फोर साइज में। अब हम इसकी साइज चेंज करते हैं और दूसरी साइज कर लेते हैं। अब हम लेते हैं साइज दूसरी ए फोर आर. ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पहले ली थी ए फोर, अब लेंगे ए फोर आर. तो ए फोर आर साइज को कन्वर्ट कर देते हैं इस तरह से। बटन को चेंज करना है, साइज बटन को प्रेस करना है आर, बाद में स्कैन बटन को, ये जो printer एंटर बटन है इसको दो बार दबाना है। जैसे आप दो बार दबा देंगे डाटा की लाइट लगेंगी, जैसे पहले लगी थी ए फोर साइज के लिए। अब ये ए फोर आर साइज है। अब डाटा का लाइट जो है आपका ब्लिंक हो रहा है, मतलब ए फोर साइज जो ए फोर आर साइज है इसका भी आपका pdf बन रहा है। ये pdf आपके Pen drive में स्टोर हो गया है। अब ये Pen drive में स्टोर होने के बाद में हम चलते हैं हमारे Computer पे। अब ये Pen drive को निकाल लेते हैं और निकालने के बाद Pen drive को लगाते हैं हमारे Computer में। Computer में लगाने के बाद में हम देखते हैं कि किस तरह से हमारा जो Pen drive है, Pen drive में फाइल आई है या नहीं आई है। तो यहाँ पे देखिए दो फाइल आ गई है। अब जो लास्ट में हमने स्कैन किया था ए फोर आर पेपर है, तो ए फोर आर में यहाँ पे थोड़ा हमारा जो पेज था हमने उल्टा रख दिया था, आपको सिंपली सीधा करके रख देना है ताकि आपकी कॉपी सही तरीके से आए। अब इसे हम ओपन करके देख लेते हैं। ओपन करके देखने के बाद में आप पूरी तरह से देख पाएंगे, देखिए। लेकिन कोई बात नहीं, आपने उल्टा भी रख दिया तो आपके pdf में वो फंक्शन होता है, pdf रीडर जो भी यूज़ करते हैं तो उसे आप रोटेट कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, आपको किस तरह से आपकी ये कॉपी चाहिए। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि आप रोटेट किस तरह से कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका जो मेनू बार होता है उसमें व्यू ऑप्शन होता है और रोटेट ऑप्शन यहाँ पे उपलब्ध होता है। आप इसे क्लॉकवाइज घुमा सकते हैं आपके अकॉर्डिंग, आपको जिस तरह सा एंगल चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरह से मूव कर रहा हूँ।
अब इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। अब देख लेते हैं ए फोर साइज में हमने किस तरह से स्कैनिंग किया था। तो ए फोर आर साइज है ये लास्ट वाली। अब देख लेते हैं ए फोर साइज में हमने किस तरह से स्कैनिंग किया। क्लोज करंट टैब कर देते हैं। ए फोर टैब हमारा वो जो ए फोर वाला है वो पेज हम ओपन कर लेते हैं। ए फोर पेज ओपन करने के बाद में कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो ए फोर में हमारा जो होता है प्योर ए फोर में कुछ अच्छी तरीके से स्कैनिंग नहीं होता है, तो आप हमेशा यूज करें ए फोर आर जो हमने पेज रखा था उस तरह के से। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।